वेलकम टू बी एसे बिहार एस्टेटिक जाम में आपका स्वागत है यह वीडियो बी एसे से इंटर लेवल का जो बैकेंसी निकली है उसी के लिए मैथ का प्रैक्टिस एक डिसकसन करने वाले जो प्लेटपॉर्ण बुग ड्वारा 24 सेट का निकाले गए थे वीडियो शुर प्रैसन है जिस त Во था कितरे प्लेट blog डूसरी अन्षर के अर्थ Richt कम हो जाएगा यानी सेपी हुआ। एक बड़ावला एक्स हो गया तो दूसरा क्या होगा वाई होगा दूसरा वाई कर आए कि बड़ी अंस का आधा यानि एक्स का जो आधा करेंगे आधा, दूसरी अंस, यानि y से 48 कम है, y से 48 कम है, तो y कितना हो जाएगा, xy2 पलस 48 हो जाएगा y, clear, ये हो गया y, अब क्या कर रहा है, तो वह संख्या ग्याद करना है, जैसे देखिए, तो उनों संख्या का यो कितना है, 300, यानि x, x पलस y बराबर कितना जाएगा है, 300 वाला संख्या, y के जगा हम लिख सकते, xy2 पलस 48 बराबर 300, clear, जब इसको solve करेंगे, तो क्या आजएगा, 2x, y2, 2x में से 3xy2 बराबर 300, माइनस 48, 300 में से जब 48 घटाएगे, तो कितना आजाएगा, 10 में से 8 गया 2, ये हो गया 9, 9 में से 4 गया 5, यानि 252, 222 को क्या किजिए, 3 से डिभाइट किजिए, यानि x वराबर क्या होगा, 2 से multiply करना नीचे वाले उपर चला जाएगा, आउपर वाला नीचे आजाएगा, जब 3 से इसको काटेंगे, तो कितना वरते, 234 बचा एक तिन्चक वाड़ा, यानि 84 को जब 2 से multiply करेंगे, तो कितना चार दूना आठ, आज़ दूना सॉल्ण, यानि बड़ा वला संक्या कितना आगया, 168 आगया, 168 तो छोटी वाले संक्या क्या होगा, 168 का, यहां पर पुट कर रहें, 168 का आधा, पलस 48, 168 का आधा कितना होगा, 8216, 428, यानि 84 पलस 48, कितना होगे, 8212, कि, हासिल, 18213, 132, यानि, वाई कितना आगया, 132, यानि करेक्ट एंसरों का, ओप्शन, ओप्शन भी, इस प्रश्न का करेक्ट जवाब हो जाएगा, क्लियर है, आप ऐसे भी चेक कर सकते हैं, कि बड़े वाली संख्या, 168 का आधा किजिए, उस में से, अगर, क्या किजिए, 48 को, एड कर देना है, क्या, तो क्या या, 132 मन रहा है, चेक कर लिज़ें, यहां से, यह भी आपको, करेक्ट एंसर दे देगा, क्लियर है, नेक्स्ट, 28.50 रुपया, प्रती किलोग्राम, 11 किलोग्राम चाय को, 22 रुपय प्रती किलोग्राम के, 9 किलोग्राम चाय के साथ मिलाए जाते, मिसरित चाय का, प्रती किलोग्राम औसत मूल क्या होगा, पहर, क्या रहा है, 28.5 रुपया वाला, 11 केजि चाय, 11 किलो चाय का द तोटल 11 kg चाहे का प्राइस हो जाईगा कितना quiet 25 को 11 से मल्टिम्लाइ करेंगे तो आपको आजाएगा कितना तीन सो तेरा पॉइंट gösteraten पॉइंट tiles13.5 ओजए है और क्या करा 22 रुप्या वेला कितना के लिए एप पीकले चाहे नो केजी जब इसको तो मुल्टिप्लाइ करेंगे तो कितना आजागा 928 के अथासिल एक नव्दून आठारा एक उनिस यानि 109 यानि टूटल प्राइस कितना हो गया त्यज हो गया पूटल इतना केजी हो गया समान 11 किलोग्राम यहां ले रहे है 11 कितना के विश्काव से 11 kg 11 kg का प्रैस इतना हो गया टूटल और नो किलो ले रहे हैं 22 रुपह के विश्का प्रैस कितना हो गया फाइब दोसेख इगारा के एक हासिल एक नो इक दोसेख इगारा के आसिल इतीने चारेक पाज 511 रुपया टौटल प्राइस हो गया अब क्या कर रहा है कि इसका अभरेज मुल कितना होगा यानि हमने कितना किलो कर दे 111 यहां पर खर दे दिवाइड करेंगे तो एवरेज प्राइस प्राइस प्राइब यह कितना आ जाएगा देखिए दो दुना चार्ट दो पची दस एक फिर एक बचरा यानि दो पची दस दो पची दस और फिर दो बचरा है यानि 25.58 इसका इसको डिवाइड करके भी आप आसानी से देख सकते हैं चलिए नेक्स प्रस्ट देखते हैं यह कोश्चन क्या करा है ए बरावर 1.9 बरावर 2.1 तो निम में से कुन एसकोई प्लस 2AB प्लस बस बस देखने के साथ ही हम लोग को क्या पता चलना है कि ए प्लस बी का हॉल इसकोई है ए प्लस बी का हॉल इसकोई क्या होता है यहां एक ही जगा हम क्या लिख सकते हैं यह तो पूछ रहा है यह फाइंड आउट गरना है एक ही जगह यहां दिया गया 1.9 प्लस बी की जगह कितना दिया है 2.1 तो इन दोनों को एड करके स्कोई निकालेंगे कितना हो जाएगा 9.1 दर्श के सुनना हासील एक 2.3.4 यानि 4 का स्कोई चार का स्कोई कितना होता है 16 यानि करेक्ट एंसर हो जागा 16 यानि ओप्सन सी इस प्रस्ट का करेक्ट जवाब हो जाएगा क्लियर है निक्स इंपोर्टेंट प्रस्ट क्या है question क्या कर रहा है इसको आसानी से समझे कर रहा है कि x minus y का 50% x plus y के 30% के बराबर है तब x y का कितना परतिसत है देखिए x minus y का कितना 50% 50% को क्या लिख सकते 1 by 2 बराबर x plus y का 30% इतना का 30% 30% का fraction value कितना 3 वटा 10 यह देखिए 2 से यह 10 कर जागा पाच मर्ति इससे cross multiply होगा तो कितना होगा 5x minus 5y बराबर 3x plus 3y जब यह x इधार आजागा तो कितना होगा 2x बराबर यह 5 उदर चल जागा तो 5-4-3-8y यानि x वटा y लिख सकते कितना 4 वटा आठ वटा दो आठ वटा दो इसको जब काटेंगे दोचे का 8 यानि 4 वटा एक यानि x का value कितना हो गया 4 और y का value कितना हो गया 1 जिसके साथ का लगा हो उसको नीचे लिखेंगे जिसके साथ का लगा हो उसको नीचे लिखेंगे यानि option D इस प्रस्ट का कडिक चबाव नेक्स्ट तुमीद एक घंटे में पाच किलोमीटर गया पाच मिनाट में वह कितनी दूड़ी तैक करेगा देखिए एक घंटा एक घंटा में वन आबर में उसने कितना किलोमीटर गया पाच किलोमीटर पाच किलोमीटर यानि एक घंटा यानि साथ मिनट में लिख सकते पाच किलोमीटर यहां मीटर में पूछ रहा है यानि पाच किलोमीटर को क्या लिख से एक किलोमीटर में एक हजार मीटर पाच गुनी एक हजार मीटर ताट मिनट में वह कितना है पांच गुने एक हजार मीटर तो एक मिनट में वह कितना जाएगा यहां मिनट है कि दूरीत्या करेगा अब उसको क्या करेगा इन तो फाइव से मल्टिपलाई करेंगे फाच मिन अघ्स v005 यह 0 करने कितना मत्म चौचर के चोबिस एक बच रहा है है दूना बाड़ा नहीं लगेगा यानि करेक्ट एंसर आजाका 416.67 यानि ऑप्शन का करेक्ज जबाब होगा कितना 416.67 इस चार वेक्ती को चार दिन खाने के लिए चार वेक्ती है उसको क्या करा है चार दिन खाने के लिए चार किलोग्राम चावल किया वज सकता है 20 वेक्ति को 20 किलोग्राम चावल कितने दिन में खाएंगे हम लोग ने क्या पढ़े थे वेक्ति यानि मैन वेक्ति, समय, टाइम और डे को उपर रखेंगे है हुआँ पाकि जो बचेगा उसको रेश्ट को नीचे लगते वेक्थी समय और दिन को उपर बाकिको नीचे वेक्थी क्या है चार वेक्थी 윩 है ठेक। अब फाल को लिए नोक्र में चार वेक्थी 15 बढ़ना धिया है तो चार दिन मैं 6 वेक्थी 576 0022 गरती विक्ति किसंग्यवेश कितना बढ़ाना निकालना है इन Wish Ah क्या कर रहा है 20kg उसको चाब को खाना है चार से चार कड़ गया से 20 कड़ इन히 यानि यानि बढ़ाबर पचास वेक्ति के एक समू में 35 हिंदी बोलते हैं 35 वेक्ति हिंदी बोलते हैं 25 वेक्ति अंग्रीजी और हिंदी दूनों बोलते हैं एवं सभी वेक्ति कम से कम एक भासा बोलते हैं तो कितने वेक्ति अंग्रीजी बोलते हैं इंग्लिश बोलने वाले वेक्तियों की संख्या निकालना है ऐसे question जब भी हो तो वेन डाइग्राम का पर्यूग करेंगे कैसे एक figure हो गया यह दो हो गया ठीक इसमें देखिये एक वेक्ति क्या कर रहा है हिंदी बोलता है यह जो है हिंदी बोलने वाला है थिक यह जो है English बोलने वाला है और यह जो द्या गया है इसमें जो होगा वो दोनों बोले में हिंदी और इंग्लिश दोनों बोलेंगे अब question में क्या कर रहा है यह प Applause vallahiarnis डिखती के एक समुओन में 35 keto हिंदी बोलते हैं ठीक है पाचीस व्यक्ति अंगडेजी हिंदी दूरे बोलते हैं,Ah किंदो बोलने वाला पाचीस है अब क्या कर रहा है पैटिसवेक्ति हिंदी बोलता है हिंदी तो यहां पाचीस तो बूहां रहा है・ और इतना जोड़ेंगी कि 35 बन जाए इसमें जोड़ना होगा 10 विक्ति और एक्स्टा आएगा 35 विक्ति हिंदी बोलने वाले हो गया अब क्या कर रहा है तूटल 50 विक्ति है यहां कितना हो गया 25 और 10 35 हो गया बचा कितना 35 में 10 35 पान 40 10 50 होगया इंग्लिस बोलने वाले अब क्या कराई 15 विक्तिंस इंग्लिस बोलेंगे यहां 10 सिर्φ 65 प्यो स्टवेंगी फान 55 च्बर कर देंगी कितना हो जागा तो ब्लक मैं बोलेघना को बाबों का कितना 40 वेक्ति ऐसे होंगे जो अंग्रेजी बोलेंगे क्लियर है next नेमरी कि मैंसे कौन य अक्ष पर इस्तित है य एक्सिस पर कौन सा संख्या इस्तित है जैसे देखिए इसको करते एक्स एक्सिस पोजेटिव एक्स एक्सिस इस सैड होता है निगेटिव एक्स एक्सिस ठीक उपर में जाएगा तो य एक्सिस होता है य एक्सिस और यह पोजेटिव एक्सिस होता है जब नीचे आएगा क्या होगा निगेटिव एक्सिस य एक्सिस क्या होगा निगेटिव होगा किलियर यहां पर यहां पर यहां पर कहीं भी ओसकता जब यहां पर होगा एक्सका वैलू क्या हो यहां से यहां तक एकस का वहलू 0 होma पहले हम लोग लिखते एकस एकसिस का उसकी बाद classes felt यहां 0 होगा और y होगा ठीक जब नीचे आएंगे यह वी क्या होगा x के axis पर क्या होगा 0 और y के अस्थान पर क्या होगा minus 1 minus y के लिए यानि जो भी formation इस रूप में बनेगा यानि यह हो गया x यह हो गया एक्स यह हो गया एक्स और यहां जो दिया गया तो एक्स एक्स पर ठीक है क्या कर रहा है एक्स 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 क्या होना चाहिए जीरो होना चाहिए तो यह तो होगा नहीं यह भी चार है तो यह भी नहीं होगा यह वह नहीं होगा क्या होगा यानि ऑप्शन इस प्र दिया गया उसको solve करना है तो देखिए क्या कर रहा है root 5 plus root 3 divide by root 5 minus root 3 plus इसको add करना है किसमे root 5 minus root 3 divide by root 5 plus root 3 जब नीचे वाले का lcm लेंगे तो क्या होगा root 5 minus root 3 into root 5 plus root 3 अब देखिए इसको जब भाग देगे तो यह कर जागा बचा यह जब इसको इससे multiply होगा तो क्या होगा root 5 plus root 3 का home square इसमें यह कर जागा root 5 plus 3 root 5 से कर जागा बचा कितना root 5 minus 3 जब इसको solve करेंगे आगे तो दिखिए उपर वाला क्या होगा a plus v का home square में तोटेगा यानि a square यानि 5 रूट से हड़ जागा b square यानि 3 पलस रूट 2ab, 2 into ab, ab में multiply होगा 5, 15 रूट 15 ठीक है पलस, इसको जब तोड़ेंगे तो 5 हो जागा पलस में, पलस b square में यानि 3, minus 2, ab, ab कितना हो जागा, 15 हो जागा, clear है, divide by, जब इसको a minus b और a plus b के रूप में है, तो a square minus b square, यानि 5 का root 5 का square कितना हो जागा, 5 और root 3 का square कितना हो जागा, 3, यानि 5 में से 3 घटा देंगे, अब देखे, ये वाली संखिया और ये कट जाएगा, ठीक, बचा कितना 5, 3, 8 और 5, 3, 8, यानि 8 हो जाएगा, नीचे कितना बच निव में से 0.032 और 0.2 के उत्पादक का बर्गमूल है, उत्पादक मतलब होता इसका गुननखंड, गुना करना है, तो गुना कीजिए और उसका बर्गमूल निकालना है, यानि 0.032 को जब 0.2 से multiply करेंगे, और उसके बाद जो आएगा, उसका क्या करेंगे, बर्गमूल निकालेंगे, देखिए, इस बात को हम क्या लिख सकते है, 32 में 2 से multiply करेंगे, तो कितना जागा, 64 multiply, देखिए, एक, दो, तीन, तीन, पॉइंट के बाद यहाँ है, और एक यहाँ है, यानि 10 to the power minus 4 है, कितना है 10 to the power minus 4 है, जब इसको solve करेंगे, तो यह निकल जागा, आठ मत का कडिक जवाब होगा, यानि option A, इस प्रेस्ट का कडिक जवाब बन जाएगा, clear है, next, एक चुनाब में दो उमीदबार में से, दो उमीदबार में से, एक ने क्या किया, कुल बैद मतों का 55% मत प्राप्त किया, बैद मत का 55%, तता 20% मत अवैद घोसीत हो गया, यानि 20% मत जो है, खराब हो गया, यदि कुल मतों की संख्या 75,00 हो, तो दूसरे उमीदबार ने कुल बैद मत का कितना प्राप्त किया, देखिए, टोटल बोटिंग वाद 75,00 का, इसमें से 20% अवैद हो गया, यानि 20% खराब हो गया, तो सही बोट कितना परा, 80%, इसमें से क्या करा है एक उमीदबार को 55% बोट मिला, एक को 55% बोट मिलेगा, तो दूसरा को कितना मिलेगा, नॉर्मल बात है कि 45% मिलेगा, तब तो 100% को, यानि जो बैद मत है, उसका दूसरे को कितना मिला, 45%, यही पूछा है, दूसरे उमीदबार को कितना मिला, 45%, जब इसको 100 किजेगा, यह जीरो से जीरो कड़िया 25 तिया 75 25 चकल सो चार्ट चार से असी खड़िया चार दूना आठ बीस मरते यानि पैतालिस दूना नब्बे नब्बे तिया 27 नौतिया 27 यानि 27 जीरो यानि 27 सो इसका कडिक टेंसर होगा यानि option D is present का करेक जवाब हो जाएगा clear है next two cycle सवार एक ही अस्थान से में क्रम सब पटना एवन सिवान से एक दूसरी की ओड़ बढ़ रहे है एक ही समय में एक ही समय में यहां पटना है यहां पे सिवान है ठीक है पटना से सिवान की ओड़ दो साइकल सवार आ रहे है एक इधर से जा रहा है पटना से सिवान एक सिवान से आ रहा है कहां पटना के तरफ ठीक है उनकी गती आठ किलोमेटर प्रती घंटा और दस किलोमेटर प्रती घंटा यहां से पटना से लेके सिवान तक की दूरी कितना है 200 किलोमेटर ठीक अब देखिए एक चलता है तो उनके मद साथ स्रीब से पतना से जो सिवान जा रहा माले का इसका healthy कि टॉरीं फ्य 사진 और जो सिवान से पट ना रहा उसका त्व किलो मिट करेंगा अब क्या कर रहा है दूरी बड़ादै गने और आठ सते 56 किलो मेटर की दूरी तया करेगा और यह कितना दूरी करेगा साथ गंटा में 70 किलो मेटर यानि टूटल कितना डिस्टेंस तया कर लिया 56 पलस सतर तो तिन दस बारा यानि 126 किलो मीटर इन दोनों ने तै कर लिया यानि टोटल डिस्टेंस कितना था 200 किलो मीटर की दूरी से 126 किलो मीटर दूरी तै कर लिया तो बचा कितना दूरी बचा कितना दूरी यानि 200 माइनलस 126 km की दूरी तया कर लिया था 126 को 200 में से घटा देंगी बचा कितना 10 में से 6 गया 4 यह गया 9 9 में से 2 गया 7 7 का 8 गया 74 km की दूरी बच गया उन दोनों के बीच यानि option C is present का कडिक जवाबों का clear है next एक वेक्ती ने एक वस्तू उसकी मुल से 10% कम में खड़िदा यानि मुल माल लेजे 100 रुपया है उसने उसको कितना में खड़िदा 90 रुपया में खड़िदा 10% कम नहीं ने करा है 10% कम में खड़िदा ठीक है तता उसकी मुल से उसने 10% अधिक में बेच दिया 100 रुपया उसका मुल था और उसने बेचा कितना 110 रुपया में यानि 10% प्रोफिट के साथ बेच दिया अब क्या करा उसको बेचती को क्या हुआ 90 में उसने खरीडा और वेच दिया 110 में। उसको कितना का प्रोफिट हो गया ? कितना में 90 में 900 में काट दिये 1.220 वटा 9 की ज्गत 929 28 1922 दो फिरो नदूना अठारा उनीसिक बीस तो यानि पॉइंट जीरो यानि टू अन्टी टू पॉइंट टू टू आते रहेगा यानि वाइस परसेंट का उसको प्रोफिट हुआ हो गड़ी संत्रे वेचने पर एक फल वाले को चार संत्री के बिकनायमूल के बरावर हवानी होती है क्या किया उसने बेचा कितना बेचा कितना चतिस संत्रा बेचता है यानि चतिस संत्री का बिक्रैमूल आनी कितना होड़ा है उसको चार संत्री का हानी के बराबर होता है चार संत्री के बिक्रैमूल के बराबर उसको आनी होता है ठीक तो उसका क्रैमूल क्रै कितना में खरदा काली चारएंट तरी को ईषण पर घरता लेकिन उसको क्या expressing रुपया का इस में हानी हो मुंद रहा है यजब बीच रहा है तो चार रुपया निकालता है क्या निकलना, हानी सो, बटा हानी परशेंट किस पे निकलता है, क्रैमोल पे निकलता है, बटा शालीस, यह उतकोथ काटेंगी चार से 4 कड़ का, यानी दस इस परेशनट का उसको क्या हो दा हुदा है, या आपस सी इस परेशन का कड़िक जबाबुगा, इस दसका का ंखन. की जए Why जिया मालनीन नाव का गति एक से क्या है नाव की चाल एक से और धारा का वाई ठीक है धारा का ही वाई अब क्या कर आ है läuft नाव चाहतर्क धारा की दिशा में तीन गंटे में तती बराबा क्या ओलता डिवपपर्न स्पीड इस्टेंस किया 36 किलोमेटर की दूरी जब जाएगा स्पीड क्या धारा कि जब दिसा में जाएगा तो दोनुगा स्पीड क्या होगा एड होगा जोना का स्पीड एड होगा यानि x-plus y यह समय कितना ले रहा तीन घंटा ले रह कि एह आगीक्या का रहा है यह आगे क्या सब आए एक अढ़ा की चायरा की चाल को घटाते है जंब कड़ें टे ज Waltonょ यानि x minus y बराबर कितना हो जगा 6 घंटा एक 6 किलोमेटर प्रती घंटा और x plus y हो गया 12 किलोमेटर प्रती घंटा जब दूनों equation equation 1 हो गया और equation 2 हो गया जब दूनों को solve करेंगे equation 1 और equation 2 को तो देखिए x x plus y बराबर 12 इसकी जिगा अब पूट करके भी बना सकते और x minus y बराबर 6 जब इसको solve करेंगे तर 2x बराबर कितना हो जगा 12-14 यानि x बराबर कितना हो जगा 9 किलोमेटर प्रती घंटा पूछ क्या रहा है तो इस तिर जहर में 9 की चाल तो 9 हमने क्या माला था x मानने थी और x का speed कितना है 9 किलोमेटर प्रती घंटा यानि option a इस प्रश्ट का कडिक जवाब हो जाएगा clear है next एक किसान पाच दिन में तीन एकर जमीन जोतता है वह बारा एकर जमीन कितने दिन में जोत सकता है तो बारा एकर जमीन को कितने दिन में बीडे में वही एक किसान जोतेगा देखे, किन से कार दे तिन चेक बारा, यानि D बराबर कितना क्रोस मल्टिप्लाई होगा 20, यानि D बराबर कितना हो गया, 20 दिन में, उसको कितना समय लगेगा, 20 दिन, यानि Option D, इस प्रस्ट का कडिक जबाब होगा, कितना दिन, 20 दिन, नेक्स्ट, तीन वर्ष पूर्व, A और B की ओसत आयो 18 वर्ष थी, यानि A और B का, आवरेज 18 था, यो कितना होगा, 18 में 2 से मल्टिप्लाई करेंगे, 18 दूना 36 वर्ष, या कब था, तीन वर्ष पूर्व था, यानि परजेंट में यहां से यहां तक, परजेंट में आने में, इन तीन वर्ष दोनों में बढ़ा, यानि 6 वर्ष का ब्रीदी हो जाएगा, दोनों में, यानि परजेंटेज यह हो जाएगा, परजेंटेज कितना हो जाएगा, तो दूना 12, 3, 14, 42 वर्ष इन दोनों A और B का परजेंटेज हो जाएगा, यह क्या था, तीन वर्ष से सम्कितना होसानःा एटके सी की बारत्मान आई हमने क्या निकाला 42 बार जिक निकाले थे 42 जनिकाले सब्सक्किस से बड़ावकिशunt माइनस 42 जब इसको सॉल की जेगा तो कितना आ जागा 4 यानि 2 यानि 24 वर्स इसका कडिक जवाब होगा यानि option D इस प्रस्टन का कडिक जवाब कितना 24 वर्स किलियर है next next question क्या है कित्र y का मान गयाद किजिए जो दिया गया इसमें y का value गयाद करना है देखिया क्या दिया गया इसको समझे है ठीक है अब देखिये question में क्या कर रहा है यह दिया गया 22y जब यह कौन कोई भी तिर्यक छेदी रेखा तो यह कौन और यह कौन आपस में बराबर होगी यह कितना होगा यह कौन और यह कौन आपस में बराबर होगा यह देखिये कितना इस टेट लाइन पर कितना डिगरी का अंगल बनता है यह देखिए एक स्टेट लाइन पे 12 y वराबर कितना हो गया 180 डिग्री जब इसको solve करेंगे 6 212, 638, 3 2C कड़ जाएगा 252, 30 यानि y वराबर कितना आगया 15 डिग्री कितना 15 डिग्री यानि correct answer होगा option C expression का कड़िक जबाब हो जाएगा कितना 15 डिग्री expression का कड़िक जबाब हो जाएगा clear next एक सम बहुभूज में जिसमें पर्टी कौन की माप 108 डिग्री कितनी भूजा रह सकती है जब भी सम बहुभूज का बाता है सम बहुभूज सम बहुभूज का जब भी बाता है तो इसमें दो कर्मूला आपको याद रखना है ज्यादा important एक होता है और और फ्रकॉन आइक होता है Bond का योग आंट्रीकुन का योग होता है Subst. sz इन Entonces जा बहुभूज lowering पूछा जाए यह होता sentenceर्ट्र मिल्याख सम होता है आंतिक कोन का योग होता है, योग का फर्मूला होता है n-2 into 180 degree, यही पूचा परतिक आंतिक कोन, यानि परतिक लग जाए, परतिक यानि सिंगल सिंगल निकालना हो, इसी में से n-2 into 180 में क्या करना है, n से डिवाइड कर देंगे, परतिक आंतिक कोन, यहाद परतिक y को निकालन तो 360 वाई N कर देंगे के लिए अब क्या कर रहा है एक सम बहुबो जिसमें पर्तिक कोन का माप 108 डिग्री है यानि पर्तिक कोन का माप 108 डिग्री जब कोई भी बात न कहा जाए तो क्या मानेंगे यह किया दिया गया आंत्रिक कोन का बहलू दिया गया है पर्तिक आंत्रिक कोन minus 8.32, 360, बढ़ाबर कितना हो जाएगा, 108, जब इसको solve करेंगे, 108 इधर आजाएगा, यानि, 108 in, minus 108 in, बढ़ाबर कितना लिख सकते है, 360, जब इसको solve हो है, 10 में से 80 गया, 2, 3 हो गया, 7, यानि, 72 in बढ़ाबर हो गया, 360, साथ यान यानि यह कड़ जागा कितना मरते पाच मत बहत्तर पचे तिनसो साथ यानि पाच मरत यानि इन बराबर कतना हा गया फाइव यानि वह संबह बूज किदनी भूजा वाला है पाच भूजा बला यानि option d is का करिक्च जबाब हो जाएगा केलियर है next कि एकस प्लस वाइबर थिरी एकस प्लस वाई बड़ावर कितना देया थिरी पुछ क्या रहा है तू एकस प्लस फाइब वाई बड़ावर 12 तो हल कीजी दूने के हल करके या एक्स और वाई का वैलू निकालना है पहला एक्क्वेशन से पहला ओप्सन का यूज करते हैं पहला ओप्सन का यूज करते हैं पहला ओप्सन में क्या करा है एक्स के जगा वन रखते हैं कीजगा1 रखेंगे रखेंगे यर्यक्त सट्थाइस्ट रखेंगर फोस्ट जाएद हो थीक है तो औன एक तेन किलिए एक सक्ट गणे यहां टेमने वन पर अलसी y कितना है y की जगह पे 2 रखेंगे कितना है 2 पलस 10 कितना आ रहा है 12 यानि यह भी क्वेशन को सटिस्फाइड कर रहा है यानि option A ही इस प्रश्ण का कडिक जबाब होगा यानि option A clear है next यदि किसी तिर्भूज की किनी दो भूजाओं को एक रीखा एक ही अनुपात में बाड़ती है तो रीखा को तीसरी भूजा के डैस होना चाहिए देखिए एक तिर्भूज जा गया है clear जा जा जाघिया तिर्भूज जा गया इसमें क्या कर रहा है एक यहां से यह एक और यह भी एक तो दूनों बराबर यह रेखा कि यह बला क्या होगा समानांतर होगा क्या होगा समानांतर होगा यानि वर रिखा तीसरी भुजा के क्या होगा समानांतर होगा समानांतर होगा यानि option C expression का कडिक चबाब होगा option C समानांतर expression का कडिक चबाब हो जाएगा clear next X बराबर –1 तो देखिए यहां power का बात करा है जब भी –1 के power n whle result क्या आएगा positive 1 1 आएगा –1 की power और हो result क्या आएगा –1 आएगा –1 की power उगा then result 1 –1 की power ąड होगा result क्या आएगा –1 अब देखिframes यहां क्या कर रह रहा है 8X के power 3 8X के power 3 ये क्या है इभेन है या नहीं यहां पर result क्या आगा 01046 36 X square X square X के power क्या है positive इसका value इतना आजागा 1 आजागा 54 into X single power यानि oddick इसका result क्या आगा माइनस वन आएगा पलस 27 के लिए अब देखे एक आठ में माइनस 1 से मल्टिप्लाइ करेंगे तो माइनस 8 पलस 36 में 1 से मल्टिप्लाइ करेंगे तो पलस 36 चोबन में माइनस 1 से मल्टिप्लाइ करेंगे तो क्या आएगा माइनस 54 पलस त्वटी सेवेन अब देखी आठ और चोवण को जोड़ींगे तो देखी पहले पलस पलस को एक साथ कर लेते 36 को 36 और 24 को पहले एड कर लिजेए 36 और 24 को एड की जिएगा तो कितना आजागा चोचाध दस इंदू 514 साथ आजागा और आथ और चोवन को जब आड की जेगा तो कितना यह मैनस में आएग का मैनस्थाल दस दू बाड़ा जल पाच ऐक चों यानि चाथ निस अभीड निस रच वा सट को से जिसके दोरा 35 puisque 52 नोश को गुणा किया जाए तो ताकि गुणन फलका बढ़्ग मूल एक हो जाए ऐसा करना है कि गुणन फल निकालन है और उसका बढ़ पर मूल कितना हुजाए वन हो वटा 42 गुनी X X बड़ावर कितना 1 यानि X बड़ावर क्रोस मल्टिप्लाइ होगा यानि 42 वटा 35 जब इसको कार्टिंगे तो कितना होगा जब भी मानक रूप मानक का मतलब मानक रूप का मतलब क्या होता है कोई भी संख्या क्या हो A into 10 to the power P के form में होना चाहिए यहाँ A क्या है यह आपको 1 से लेके 9 तक का digit होगा अब देखिए क्या जिए गया 4, 7, 8, 3 को उनको मानक रूप में लिखना है क्या कीजिए क्या होना चाहिए मानक रूप क्या होगा 4 point something होना चाहिए कितना अंक है 3 अंक है 1, 2, 3 क्या कीजिए इसको 3 से मल्टिप्लाई कर दिजिए 10 to the power minus 3 से 10 to the power plus 3 से मल्टिप्लाई कीजिए और यहाँ पे चितना अंक है 1, 2, 3 देखिए क्या कर रहा है मानक रूप में लिखना है कितना लिखना है 4, 7, 8, 3 मानक रूप में लिखना है एक पहला तर एक अस्तान पर क्या आएगा चार आएगा अब उसके बाद देखेंगे कितना डिजित है डिजित है 1, 2, 3 3 डिजित है 10 to the power 3 लिखिए और मल्टिप्लाई कीजिए कितना से 4 पॉइंट इसके बाद कि जैसे देखे जब भी मानक रूप में लिखना हो जैसे अगर आपको देदिया जाए इतना भेर हो देदिया जाए 5, 4, 3, 2, 6 मानक रूप में लिखना है तक क्या कीजेगा आपको सबसे पहले 5 को उतार देना है अब देखिए क्या हो डिजित है एक, दो, तीन, चार दिखिए मल्टिप्लाइ में 10 to the power 4 ठीक और देखिए 4 है तो यहाँ पॉइंट देदिजे 4, 3, 2, 6 इसको उतार दिजे यह इसका क्या होगा मानक रूप स्टेंडर रूप हो जाएगा किलियर है जिसका भी मानक रूप निकालना उसके बाद पॉइंट देदिजे और उसके बाद इतनी संख्या उसको 10 to the power में लिख देना है क्लियर है नेक्स्ट जमाल की पास 5 मीटर लंबी लंबाई और 4 मीटर चोड़ाई वाले भूमी का एक खंड है ठीक है यह जो बर्गा का भूमी खंड है यह चार-चार मीटर का बर्गवा कार है ठीक है उनकी छेत्रफल का में क्या अंतर होगा यह क्या है आयत है पहली जमाल की पास क्या है यह जमाल है और यहाँ पर क्या है सुनील है ठीक है जमाल किस तरह का भूमिखंड यह है आयताकार भूमिखंड कैसा आयताकार भूमिखंड यानि आयत का छेतफल क्या होता है L into B, लंबाई into चोड़ाई, यानि लंबाई क्या यहाँ 5 है, चोड़ाई क्या है 4, यानि 5 को 20 cm square इसका एडिया है, किसका है जमाल की पास और सुनील के पास जो छेतर है वह कैसा रूप में है वर्ग के रूप में है अब वर्ग का छेतफल क्या होता है भुजा स्कॉयर क्या होता है भुजा है इसको this बर art Excreet का चेत्फल क्या होता है वुजा शक्वायड भूजा क्या है यहां पर चार है चार का जव को इसक्वायर करेंगे तो कितना है का को रही है कि या पूच्चन के कहा आए उनकीकि घंड के छीटफल कश सवाब हो जाएगा किलियर है तैंक यू पर वाचिंग देस वीडियो, ऐसी इंपोर्टेंट वीडियो पानी के लिए अपने चैनल भी एसी बिहार स्टेटिक जाम को सब्सक्राइब कर लिए साथ में बेल वर्टिन को दा वाजिता कि आने वाले प्रतीक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके तैंक यू once again